दोस्तों मार्केट पे तो आपको काफ़ी सारे laptop देखने को मिलता है, बट किसी laptop का प्राइस काफ़ी ज़्यादा रहता है और किसी laptop आपका काम के हिसाब से नहीं बना हुआ रहता है। बट आज इस वीडियो के अंदर हम आपको ऐसी तीन laptop बताएंगे ऑलमोस्ट तीस हज़ार रुपये से लेके चालीस हज़ार रुपये के अंदर, जहां पर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। बेसिकली जो laptop है वो स्टूडेंट लोगों के लिए, ऑफिस वर्क लोगों के लिए और जो लोग थोड़ा बहुत प्रोफेशनल काम like video editing, Photoshop, graphic designing जैसे काम करना चाहते हैं उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर आपको जो भी laptop बताऊंगा वो आप इजीली Amazon से जाके बाय भी कर सकते हैं, तो आपको ज़्यादा दिक्कत का यहाँ पर सामना नहीं करना पड़ेगा और आप अपने लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया laptop को चूज कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं हमारे लिस्ट का अंदर आने वाला इन तीन laptop के बारे में और इनमें से किस laptop का स्पेसिफिकेशन किस टाइप का आपको देखने को मिलता है, चलिए हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। दोस्तों लिस्ट के अंदर जो पहला laptop आता है वो आता है डेल ब्रांड की तरफ से। I know del के बारे में तो आप सभी लोग जानते हैं, laptop की दुनिया में डेल इंडियन मार्केट पे काफी ज्यादा पॉपुलर ब्रांड है और Dell 15 2021 ये जो laptop है आपको इस नाम से देखने को मिल जाता है। फिलहाल इस laptop का आप डिजाइन देख सकते हैं, डिजाइन काफी ज्यादा बढ़िया है, जहां पर आपका जो laptop है वो ब्लैक कलर वेरिएंट के अंदर देखने को मिल जाता है। इस laptop के अंदर आपको अगर बात करें इंटरनल स्पेसिफिकेशन, लाइक इस laptop के अंदर आपको 15.6 इंच का आपको डिस्प्ले साइज देखने को मिलता है। जो डिस्प्ले है वो एचडी रेजोल्यूशन के साथ आपको देखने को मिलता है, तो डिस्प्ले का जो क्वालिटी है वो आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलेगा। उसके साथ इस laptop के अंदर फोर जीबी का रैम एंड two fifty six GB का एस एस डी देखने को मिलता है। इस प्राइस के अंदर आपको इस laptop पे एस एस डी देखने को मिल रहा है, वो काफी ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि यार हार्ड ड्राइव से एस एस डी काफी ज्यादा फास्ट हो जाता है और आपका laptop को काफी ज्यादा स्मूथ तरीके से रन भी करता है। दोस्तों इस laptop के अंदर आपको विंडोज 11 का सपोर्ट देखने को मिलता है, यानी आप अगर इस टाइम पे एक विंडोज 11 वाला laptop बाय करना चाहते हैं वो भी तीस हजार रुपए के अंदर, तो ये जो laptop है आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। उसके साथ दोस्तों इस laptop के अंदर प्रोसेसर पे एएमडी का एथलॉन सिल्वर थर्टी फिफ्टी you का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि यार इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से काफी ज्यादा बढ़िया प्रोसेसर है। और दोस्तों इस laptop के अंदर आपको इंटीग्रेटेड जीपीयू भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपको काफी ज्यादा बढ़िया गेमिंग एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड कर देगा। हाँ, इस laptop के माध्यम से आप जी टी ए 5 जैसे गेम नहीं खेल सकते, बट आपको इस प्राइस के हिसाब से जितना भी लो एंड गेम है वो आप इस laptop के माध्यम से इजीली खेल सकते हैं। और अगर बात करें ये जो laptop है किन लोगों के लिए बनाया गया है, दोस्तों ये जो laptop है basically student and office work लोगों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और आप अगर थोड़ा बहुत प्रोफेशनल काम करते हैं like video editing, graphic designing, तो इस laptop का आप जरूर बाय कर सकते हैं। ये जो laptop है आपको Amazon डॉट इन पे उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए यानी तीस हजार रुपए के अंदर देखने को मिल जाता है। आप अगर इस laptop को दोस्तों बाय करना चाहते हैं तो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने आपको इस laptop का लिंक प्रोवाइड कर दिया है, आप वहां से जाके इस laptop को जरूर बाय कर सकते हैं। दोस्तों सेकंड जो laptop आता है एसर ब्रांड की तरफ से। I know Acer brand के बारे में बहुत लोग सुने होंगे, बहुत लोग नहीं भी सुने होंगे, बट Acer Aspire 3 ये जो laptop है इस laptop का आप डिजाइन देख सकते हैं। ये जो laptop है आपको सिल्वर कलर वेरिएंट के अंदर देखने को मिलता है और बहुत लोगों को Laptop के अंदर सिल्वर कलर वेरिएंट पसंद भी आता है। और अगर बात करें इस Laptop की कुछ इंटरनल स्पेसिफिकेशन, लाइक दोस्तों इस Laptop के अंदर आपको 15.6 इंच का एचडी का डिस्प्ले देखने को मिलता है। जो डिस्प्ले का क्लियरिटी है वो काफी ज्यादा बढ़िया है और इस डिस्प्ले के माध्यम से आप अगर स्टूडेंट वर्क, ऑफिस वर्क जैसे काम करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। उसके साथ साथ आप अगर मूवी देखना चाहते हैं तो आप मूवी देख सकते हैं। आप अगर थोड़ा बहुत गेम खेलना चाहते हैं तो आप गेम खेल सकते हैं। तो काफी ज्यादा बढ़िया डिस्प्ले हो जाता है। उसके साथ इस Laptop के अंदर फोर जीबी का रैम एंड टू फिफ्टी का एसएसडी देखने को मिलता है। दोस्तों इस Laptop के अंदर Windows ten home operating system देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें इस Laptop की प्रोसेसर की बारे में, AMD Athlon 3050U का प्रोसेसर देखने को मिलता है। और इस Laptop के अंदर जो ग्राफिक्स प्रोवाइड किया गया है वो AMD का रेडियन ग्राफिक्स है। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये जो भी Laptop है वो काफी ज्यादा बढ़िया डिजाइन एंड काफी ज्यादा बढ़िया स्पेसिफिकेशन के साथ आपको इंडियन मार्केट पे देखने को मिल जाता है। इस Laptop का जो प्राइस है वो भी आपको ऑलमोस्ट तीस हजार पांच सौ रुपए या फिर सेल के दौरान आपको ऑलमोस्ट उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए इस प्राइस के आसपास देखने को मिल जाता है। सो इस Laptop को भी आप जरूर देख सकते हैं। आप अगर स्टूडेंट वर्क करना चाहते हैं, ऑफिस वर्क करना चाहते हैं या फिर आप अगर स्टार्टिंग पे थोड़ा बहुत प्रोफेशनल काम करना चाहते हैं तो इस Laptop को आप जरूर देख सकते हैं। काफी ज्यादा बढ़िया ऑप्शन हो जाता है इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। दोस्तों अभी बात करते हैं लिस्ट के अंदर आने वाला आज की डेट पे one of the best laptop जो कि आपको ऑलमोस्ट तीस हजार, पैंतीस हजार या फिर चालीस हजार रुपए के बजट सेगमेंट के अंदर देखने को मिलता है। वो आता है इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix INBook X1। ये जो Laptop है आपको काफी ज्यादा बढ़िया प्राइसिंग के अंदर देखने को मिलता है। इस Laptop का जो ओरिजिनल प्राइस है वो है ऑलमोस्ट उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। बट आप अगर थोड़ा बहुत ऑफर वगैरह अप्लाई करेंगे या फिर सेल के टाइम पर अगर वेट करेंगे तो आपको जो Laptop है ऑलमोस्ट पैंतीस हजार रुपए के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इस Laptop की डिजाइन के बारे में जो कि आप देख ही सकते हैं। डिजाइन वाइज ये जो Laptop है आपको काफी ज्यादा प्रीमियम डिजाइन प्रोवाइड कर देता है और काफी ही ज्यादा लाइट वेट Laptop है। बात करें इस Laptop की कुछ स्पेसिफिकेशन, लाइक इस Laptop के अंदर आपको एट जीबी का रैम एंड टू फिफ्टी सिक्स जीबी का एसएसडी देखने को मिलता है। दोस्तों इस Laptop के अंदर आपको विंडोज 11 प्री इंस्टॉल प्रोवाइड किया गया है। उसके साथ साथ ये जो Laptop है वो 14 इंच का डिस्प्ले साइज के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। जो डिस्प्ले का जो बेजल्स है वो काफी ज्यादा पतला है, जिसके कारण से जो Laptop है काफी ज्यादा प्रीमियम लुक आपको प्रोवाइड कर देता है। इस Laptop के अंदर जो डिस्प्ले है वो काफी ज्यादा बढ़िया डिस्प्ले है, जो कलर से आपको काफी ज्यादा एक्यूरेटली यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और मेरे हिसाब से इस प्राइसिंग के हिसाब से इस Laptop का अंदर जो डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है वो काफी ज्यादा बढ़िया डिस्प्ले है। फुल एचडी का रेजोल्यूशन के साथ आपको देखने को मिलता है। वन ऑफ द बेस्ट तो नहीं कह सकते, बट जितना प्राइस आपको ये जो Laptop है वो चार्ज कर रहा है उस हिसाब से काफी ज्यादा बढ़िया डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है। उसके साथ इस Laptop के अंदर आपको काफी सारे बढ़िया बढ़िया फीचर देखने को मिलता है, जैसे कि 65 वाट का fast charging support, type C port के साथ और काफी ज्यादा light and slim design. So अगर ओवरऑल देखा जाए तो इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix INBook X1 जो Laptop है वो स्टूडेंट एंड ऑफिस वर्क लोगों के लिए तो बनाया गया है। उसके साथ साथ जो लोग इस Laptop के अंदर थोड़ा बहुत video editing, coding, graphics designing जैसे काम करना चाहते हैं वो लोग भी इस Laptop को जरूर देख सकते हैं। इस Laptop का जो प्राइसिंग है फ्लिपकार्ट डॉट पे ऑलमोस्ट पैंतीस हज़ार रुपये से लेके चालीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाता है। सो इस laptop को भी आप अगर बाय करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं। लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दिया है। सो गाइस यही था कुछ तीन laptop जो कि आप बाय कर सकते हैं ऑलमोस्ट तीस हज़ार रुपये प्राइस पॉइंट से लेके चालीस हज़ार रुपये प्राइस पॉइंट के अंदर। सो आप अपने हिसाब से अपने प्राइस को देखते हुए इन तीनों laptop के अंदर आप किसी भी laptop को पिक कर सकते हैं। बट आप अगर मेरा रिकमेंडेशन मानेंगे कि आपको कौन सा laptop को बाय करना चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने प्राइस को देखिए। आप अगर तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा एक रुपये भी नहीं देना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डेल या फिर एसर की तरफ से देखिए। ये जो दोनों laptop है तीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलता है। बट आपको अगर एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया laptop चाहिए, आप अगर उस laptop के अंदर स्टूडेंट ऑफिस वर्क जैसे काम तो करना चाहते हैं, उसके साथ साथ थोड़ा बहुत प्रोफेशनल काम like video editing, graphics designing, Photoshop जैसे काम आप काफ़ी ज़्यादा करना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Infinix InBook X1 laptop को बाय कीजिए। सो गाइस ओवरऑल जो तीनों laptop है इस प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया laptop है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि आपका नीड के हिसाब से आपको कौन सा laptop को बाय करना चाहिए। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे एक न्यू वीडियो पे, तब तक के लिए अपने ख्याल जरूर रखिएगा।